Hello students, welcome to easy class Ayush. इस वाले वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class9 Physics का upthrust in fluid, Archimedes principle and flotation. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा upthrust and archimedes principle. तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि बोयंसी और upthrust क्या होता है। तो सिंपली अगर आप जानते हो किसी भी तरह के, ऐसे मान लो बाल्टी है, ठीक है, बाल्टी में मैंने क्या किया, बहुत सारा पानी भर के रखा है, ठीक है, और अगर मैं इसमें क्या करूँ, एक कैन डाल दूँ, ठीक है, तो ये कैन को तो पानी के अंदर डूब जाना चाहिए था, ठीक है, ये कैन पानी के बाहर क्या कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे कोई ना कोई चीज़ ऐसा है जो इस कैन को होल्ड करके रखा है, ऐसे ऊपर की तरफ, बाहर की तरफ ऐसे होल्ड करके रखा है। तो हाँ, जितने भी, आ, फ्लूइड्स होते हैं जो बह सकते हैं, जैसे वाटर हो गया, एयर हो गया, ये सब चीज़ें, ये एक तरह का अपवर्ड फोर्स लगाते हैं, यानी नीचे से किसी भी चीज़ को ऊपर की तरफ धकेलते हैं, ठीक है, इसे ही हम लोग अपवर्ड फोर्स कहते हैं, ठीक है, इसको बोयांट फोर्स भी कहा जाता है। तो इसका डेफिनेशन देखते हैं एक बार। The upward force exerted on a body by the fluid in which it is submerged, it's called the upthrust और buoyant force. Simply कोई भी फ्लो, फ्लो करने वाला चीज़, जैसे एयर हो गया या फिर वाटर हो गया या फिर मिल्क हो गया, ये सब हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ एक फ्लो, फोर्स लगाते हैं, एक धक्का देते हैं नीचे से ऊपर की तरफ, इसे ही हम लोग बोयंस फोर्स कहते हैं, ठीक है। इसका सिंबल ये है, ठीक है, एफ के साथ ऐसे बी लिखा हुआ है, तो एफ का मतलब फोर्स और बी का मतलब हो गया बोयंट फोर्स, ठीक है। इसके बाद बोयंसी क्या होती है, तो कोई भी liquid जो होता है वो कि-, उसका अपना एक प्रॉपर्टी होगा कि वो इतना धक्का देगा, इतना ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा, इसे ही हम लोग बोयंसी कहते हैं, ठीक है। The property of liquid to exert an upward force on a body immersed in it, it is called a buoyancy, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि वो चीज़ कितना डेंस है। जैसे मान लो वाटर है, ठीक है, तो वाटर जो है वो कम डेंस है किसके मुकाबले, हनी के मुकाबले। हनी जो होता है वो ज़्यादा डेंस होता है और वाटर कम डेंस होता है। तो यहाँ पे किसका बोयंसी ज़्यादा होगा, किसका अपवर्ड फोर्स ज़्यादा लगेगा, कौन ज़्यादा अच्छा से ऊपर की तरफ धक्का देगा, तो धक्का देगा आपका हनी। वाटर थोड़ा कम देगा क्योंकि वाटर का तो मतलब इतना डेंस नहीं है वाटर, इसीलिए। तो आपने देखा भी होगा कि मान लो आपके पास अगर कुछ थोड़ा सा भारी एक पेन है, तो आप अगर पेन को पानी में डालते हो तो पेन जो होती है वो पानी में डूब जाती है, ठीक है, क्योंकि वो वाटर जो है वो इतना धक्का नहीं दे पाता कि वो पेन को ऊपर में ही, आ, सरफेस पर ही फ्लोट करते रहे। जबकि अगर आप वही पेन हनी के ऊपर फेंकते हो तो हनी जो होती है वो उसके ऊपर वो तैरता रहता है। क्यों? क्योंकि हनी इतना अपवर्ड फोर्स जनरेट कर पाता है कि उस पेन को वो ऊपर ही होल्ड कर लेता है। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा कि जितना ज़्यादा डेंस चीज़ होगा वो उतना ही ज़्यादा अपवर्ड फोर्स लगाएगा या फिर upthrust लगाएगा। उसके बाद यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स दी गई हैं, जैसे अगर आप, आ, कैन को एक वाटर का भरा जार को, मान लो एक ऐसे वाटर का भरा जार है और उसके अंदर किसी कैन को आप भीतर डुबाने का कोशिश करते हो तो फिर से वो बाहर आ जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ वाटर जो है वो एक तरह का फोर्स लगा रहा है ऊपर की तरफ, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, upthrust.
इसके बाद आ, हम्म, और तब तक वो ऐसा होता रहेगा जब तक जो हमारा कैन है वो पूरी तरह से पानी के भीतर नहीं चला जाए, या फिर अगर वो हल्का है तो फिर से वो बाउंस होके बाहर की तरफ आ जाएगा। अब कोई कॉर्क है, मान लो सिंपल सा कोई लकड़ी का टुकड़ा है, तो लकड़ी का टुकड़ा को जब आप पानी में फेंकोगे तो आप देखोगे कि वो टू फिफ्थ जो होता है वो पानी में डूब जाता है। मतलब ऐसे करके वो आधा पानी के अंदर होता है और आधा पानी के बाहर। क्यों? क्योंकि जो लकड़ी का टुकड़ा होता है उसका जो वेट होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है और वो डेंस भी थोड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए उसका जो वॉल्यूम होता है वो बहुत कम होता है, वो बहुत ही मतलब छोटा सा होता है, इसलिए वो जो इतना upthrust वो जनरेट, उतना उस पर upthrust लग नहीं पाता, ठीक है। अगर मान लो कोई बड़ा चीज़ है, ऐसे बड़ा सा चीज़ है, तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा upthrust लगेगा, लेकिन अगर वहीं कोई छोटा चीज़ है तो उसके ऊपर बहुत कम upthrust लगेगा, ठीक है। तो अगर कोई बड़ा चीज़ है वो भारी है तब भी वो फ्लोट कर जाएगा, लेकिन अगर कोई छोटा चीज़ है और वो थोड़ा ज़्यादा भारी है तो पानी के अंदर वो डूब जाएगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे जो लकड़ी है, जो कॉर्क है, वो लकड़ी का बना है और वो लकड़ी जो होती है वो मतलब, आ, एक मीडियम डेंस मटेरियल होती है, ठीक है। वो छोटा है इसलिए उसके ऊपर इतना ज़्यादा upthrust नहीं लग सकता, इसलिए वो आप देखोगे कि वो आधा पानी के अंदर है और आधा पानी के बाहर है। अगर मान लो मैं इसकी जगह पे एक बड़ा सा लकड़ी ले लूँ, कुछ इतना बड़ा लकड़ी ले लूँ, ठीक है, तो ये क्या होगा, ये पानी में हो सकता है तैर जाए। आपने नाव देखा होगा, बोट्स देखी होंगी, वो इतनी बड़ी होती हैं, वो भी तो लकड़ी के बनी होती हैं, वो क्यों नहीं डूब जाती? तो वो मतलब बहुत बड़ी होती हैं, ठीक है, इसीलिए। और जितना बड़ा चीज़ होगा उसके ऊपर उतना ही ज़्यादा upthrust लगेगा। इसके बाद एक्सप्लेनेशन, तो upthrust किसके ऊपर डिपेंड करता है? तो upthrust के ऊपर सिंपली दो चीज़ें डिपेंड करती हैं। पहला तो वेट, कि जिस चीज़ को आप डुबा रहे हो उसका वेट कितना है। उसके बाद दूसरा है upthrust जो वाटर लगाता है, यानी अप वाटर जो ऊपर की तरफ फोर्स लगा रहा है वो, और किसी भी चीज़ का वेट वो नीचे की तरफ फोर्स लगाता है, ठीक है। अगर वेट ज़्यादा है, upthrust कम है, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो डूब जाएगा वो चीज़, ठीक है। अगर यहीं उल्टा होता है, जैसे वेट कम है, upthrust ज़्यादा है, तो वो चीज़ पानी के ऊपर तैरता रहेगा। और अगर मान लो दोनों इक्वल है, यानी उसका वेट मान लो 50 ग्राम है और जो upthrust लग रहा है वो भी 50 ग्राम का ही मान लो लग रहा है, ठीक है, तो वो पानी के ऊपर, आ, सबमर्ज होकर डूब, मतलब ऐसे आधा पानी के अंदर होगा और आधा पानी के बाहर होके फ्लोट करता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या काम किया, दो चीज़ों ने काम किया, एक तो उस वाटर, उसका वेट, उस सामान का वेट जो उसे नीचे की तरफ गिरा रहा था, और दूसरा हमारा upthrust जो हमारा फ्लूइड लगा रहा था वो उसको ऊपर की तरफ धकेलता है। तो अगर मान लो ये ज़्यादा है, ये कम है, तो क्या होगा, सिंपली ये डूब जाएगा। अगर ये कम है, ये ज़्यादा है, यानी वेट ज़्यादा है, upthrust ज़्यादा है, upthrust कम है, तो वो डूब जाएगा। अगर वेट कम है, upthrust ज़्यादा है, तो वो पानी के बाहर तैरता रहेगा। अगर दोनों इक्वल है तो वो सबमर्ज होकर तैरेगा, ठीक है, आधा पानी के अंदर होगा लेकिन फिर भी फ्लोट करेगा, वो डूबेगा नहीं।
तो यहाँ एग्जाम्पल में आपने देखा कि जो कैन होती है वो पानी के अंदर नहीं डूबी। क्यों? क्योंकि पानी कैन का जो वेट था वो अप थ्रस्ट के कंपैरिजन में कम था, इसलिए वो पानी के ऊपर तैरती रही। लेकिन अगर हम लोग यहाँ कॉर्क को देखते हैं तो कॉर्क का जो वेट होता है वो अप थ्रस्ट के कंपैरिजन में, आ, इक्वल था, इसलिए वो डूब गया, मतलब तैरते, मतलब सबमर्ज होकर वो तैर रहा था, ठीक है, फ्लोट कर रहा था। इसके बाद, आ, liquid जो होती है, आ, liquid और गैस जो होती है, ये दोनों बोयंसी करती है, यानी दोनों ही सामान को ऊपर की तरफ धक्का देती है, ठीक है। ये दोनों ही अप थ्रस्ट लगाती हैं, ठीक है। liquid भी फ्लोट करता है और गैस जो होती है वो भी फ्लोट करती हैं, ये दोनों ही अप थ्रस्ट लगाती हैं, ठीक है। गैस बहुत कम लगाता है इसलिए फील नहीं कर पाते, ठीक है, लेकिन अगर वाटर जो होती है वो ज़्यादा अप थ्रस्ट लगाता है इसलिए हम लोग उसको फील कर पाते हैं, ठीक है। अगर आप पानी के पूल में अगर जंप करते हो तो आपका वेट जो है वो बहुत ही आपको हल्का महसूस होता है। क्यों? क्योंकि आपको होल्ड करके रखता है कौन? जैसे आप पानी में मान लो ऐसे जंप करते हो तो आपको अपना वेट हल्का फील होता है, आपको लगता है आप हल्के हो गए हो, तो आप हल्के नहीं होते हो, आपको वाटर जो है वो अप थ्रस्ट लगा के आपको ऐसे करके होल्ड करके रखता है। इसके बाद और अगर मान लो आप किसी, आ, सॉल्ट वाले पानी में कूदते हो तो सॉल्ट जो होता है वो और ज़्यादा अपथ्रस्ट लगाता है, ठीक है, तो वो उसमें आपका वेट और ज़्यादा हल्का हो जाएगा। इस तरह जो डेड सी होती है या फिर जो ब्लैक सी है, वहाँ पे आप अगर पानी में कूदते हो तो आपको तैरने का ज़रूरत नहीं है, वो आप पानी के बाहर ऐसे ही तैरते रहोगे। क्यों? क्योंकि उसका अपथ्रस्ट इतना ज़्यादा है। शुगर, सॉल्ट के कारण क्या होता है कि पानी का जो, अम, डेंसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। और आपको थोड़ी देर पहले मैंने बताया था जितना ज़्यादा वो डेंस होगा वो उतना ज़्यादा अप थ्रस्ट लगा पाएगा। तो इस कारण जहाँ जिस समुंदर में, सी में सॉल्ट बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे आपको तैरने का ज़रूरत नहीं है, वहाँ आप अप थ्रस्ट से ही पानी के बाहर में फ्लोट करते रहोगे, ठीक है। नॉर्मली ऐसा आपको रिवर या फिर इन सब जगहों पर नहीं होता। अब conditions for a body to float और सिंक इन अ फ्लूइड। अब क्या कंडीशंस हैं कि कोई भी चीज़ या तो वो सिंक करेगा या तो फ्लोट करेगा या फिर उसमें सबमर्ज होकर वो फ्लोट करेगा। तो पहला चीज़ है वेट, ठीक है। अगर उसका वेट मान लो, वेट तो नीचे की तरफ लगाएगा, वो हमेशा वो नीचे की तरफ जाना चाहेगा वेट के कारण। और दूसरा था अप थ्रस्ट, ये तो पहले ही पढ़ चुके हैं, अप थ्रस्ट उसको बाहर की तरफ धकेलेगा, ठीक है। अगर मान लो वेट ज़्यादा है, अप थ्रस्ट कम है, तो वो डूब जाएगा। अगर वेट कम है, अप थ्रस्ट ज़्यादा है, तो पानी के ऊपर वो तैरता रहेगा। और अगर दोनों इक्वल है तो क्या होगा, वो चीज़ मतलब, आ, सबमर्ज होकर फ्लोट करेगी, ठीक है। अगर इक्वल है तो सबमर्ज होकर वो फ्लोट करेगा। तो ये तो बहुत ईजी था, ये आप जानते हो, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, आप पढ़ भी सकते हो। आ, इसके बाद हाँ, यूनिट ऑफ अपथ्रस्ट। तो यूनिट ऑफ अपथ्रस्ट क्या होता है, तो अपथ्रस्ट भी एक तरह का फोर्स ही है, इसलिए इसको न्यूटन या फिर के जी एफ में यानी किलोग्राम फोर्स में, आ, में दिखाते हैं, ठीक है। तो अगर मान लो किसी का अगर कोई अपथ्रस्ट लगा रहा है 5 किलोग्राम फोर्स का, तो उसे के जी एफ दिखा सकते हो, क्योंकि ये फोर्स ही है। नीचे से वाटर क्या कर रहा है, धक्का ही दे रहा है ऊपर की तरफ ना, वो तो एक फोर्स ही लगा रहा है।
इसके बाद characteristic of, characteristic properties of upthrust, ठीक है, तो क्या प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे upthrust की। सबसे पहला प्रॉपर्टी है larger the volume of the body submerge in a fluid greater is the upthrust. Simply अगर कोई चीज़ का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बड़ा है, बहुत बड़ा है, तो उसके ऊपर upthrust भी बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है, उसको वो ज़्यादा धक्का दिया जाएगा नीचे से ऊपर के तरफ और वो ज़्यादा चांस है कि वो तैर जाए यानी फ्लोट करे। अगर वो छोटा चीज़ है तो उसके ऊपर मान लो upthrust बहुत ही कम लगेगा, इसलिए हो सकता है वो सबमर्ज हो जाए या फिर वो डूब जाए। उसके बाद for the same volume, for the same volume of a body inside a fluid more than the density of a fluid greater is the upthrust. अगर मान लो कि किसी भी चीज़ का डेंसिटी ज़्यादा है, जैसे वाटर का डेंसिटी हनी के कंपैरिजन में कम होता है, ठीक है, वाटर कम डेंस है, हनी ज़्यादा डेंस है, तो कौन ज़्यादा upthrust लगाएगा? हनी। पेन वाले एग्जाम्पल से आप जान गए होंगे। The upthrust act on the body in upward directions at the centre of buoyancy, the centre of gravity of the displacement fluid. और upthrust हमेशा ऊपर की तरफ लगती है, वो हमेशा ऐसे बाहर ऊपर की तरफ लगेगा, ठीक है, लेफ्ट राइट या ऊपर नीचे से नहीं लगने वाला, वो हमेशा नीचे से किसी भी चीज़ को ऊपर की तरफ धक्का देगा। यहाँ पे आपको ये एक्सप्लेन भी करके दिखाया गया है, larger the volume of a body submerge in a fluid greater is the upthrust. ये ईजी है बहुत, आप समझ भी सकते हो। नॉर्मली अगर कोई चीज़ बहुत बड़ा है तो अगर उसका इस इतना बड़ा चीज़ है, ठीक है, इसका वेट अगर दो किलो है, ठीक है, तो हो सकता है ये फ्लोट हो जाए। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा upthrust लग रहा है। और वहीं अगर ये छोटा चीज़ होता और इसका वेट भी अगर टू किलो ही होता तो हो सकता है ये डूब जाए। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर इतना ज़्यादा upthrust नहीं लग पा रहा है। उसके बाद आप ये पढ़ लो, आप आराम से समझ जाओगे। उसके बाद आ, किसी भी चीज़ का जो वॉल्यूम है, अगर मान लो कि जो डेंसिटी है हनी और उसका एग्जांपल ले लो आप, या फिर यहाँ मरकरी का एग्जांपल दिया गया है, मरकरी जो होता है वो नाइन टाइम्स ज़्यादा डेंस होता है हमारे वाटर से। और ग्लिसरीन एक एग्जांपल और दिया गया है, तो ग्लिसरीन और आ, मरकरी का एग्जाम्पल दिया गया है, तो ग्लिसरीन जो होती है समझ लो ये वाटर से थ्री टाइम डेंस होता है, जबकि मरकरी जो होती है ये वाटर से नाइन टाइम ज़्यादा डेंस होती है। तो किसका ज़्यादा upthrust होगा? मरकरी का, ग्लिसरीन का कम होगा। इस तरह आप वाटर से भी आप कर सकते हो, वाटर हनी, तो हनी का upthrust ज़्यादा होगा, हनी ज़्यादा वेट को अपने ऊपर उठा के रख सकेगा, लेकिन वाटर जो है वो कम वेट को ही अपने ऊपर उठा के रख सकता है। लेकिन अगर आप उस वाटर में थोड़ा सा सॉल्ट डाल दो, बहुत सारा सॉल्ट डाल दो, तो उसका डेंसिटी बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और वो भी ज़्यादातर चीज़ों को ऊपर अपने पास होल्ड करके रख पाएगा, यानी उसका upthrust बढ़ जाएगा। और जो upthrust होता है वो हमेशा ऊपर की तरफ लगता है, वो किसी भी चीज़ को ऊपर की तरफ ही धकेलता है। रीज़न फॉर द upthrust, ठीक है, रीज़न क्या है? तो नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि ऐसे कोई भी चीज़ है, ठीक है, ऐसे liquid है, यहाँ पानी भरा हुआ है, अगर आप यहाँ पे ऐसे करके किसी भी चीज़ को डालते हो, ठीक है, कोई मान लो कैन डाल दिया या फिर कुछ ऐसा चीज़ डाल दिया, तो liquid क्या करती है, वो हर तरफ से फोर्स लगाती है। वो लेफ्ट से भी ऐसे फोर्स लगाएगी, राइट से भी फोर्स लगाएगी, नीचे से भी फोर्स लगाएगी, ठीक है। तो यहाँ होता क्या है, देखो लेफ्ट और राइट का फोर्स जो है वो तो एक दूसरे को कैंसिल कर देता है, यानी ये फोर्स और ये फोर्स तो एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं, लेकिन जो नीचे से जो फोर्स लग रहा है उसे तो कैंसिल करने के लिए कोई नहीं है। उसका तो वेट ही बस, अगर वेट मान लो कम है तो वो तैरेगा, ज़्यादा है तो वो इसको भी कैंसिल कर देगा और वो डूब जाएगा। तो ये जो इस, इस प्रॉपर्टी के कारण, किसी भी फ्लूइड का ये प्रॉपर्टी कि वो हर तरफ से क्या करता है, फोर्स लगाता है, लेफ्ट से भी लगाएगा, राइट से भी लगाएगा, लेकिन लेफ्ट राइट का फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, नीचे से भी वो ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा जिसको हम लोग upthrust बोल रहे थे। तो इसको कैंसिल करने के लिए कौन है, इसको कैंसिल करने के लिए सिर्फ हमारा उस चीज़ का वेट है। अगर वेट ज़्यादा होता है तो upthrust कैंसिल हो जाएगा, लेकिन अगर वेट कम होता है तो upthrust लगता रहेगा इसके ऊपर और ये जो चीज़ है ये पानी के ऐसे बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो इसी कारण से हमारा जो, अ, कोई भी चीज़ है किसी इसी तरह से हमारा upthrust लगता है, ठीक है। वहीं देखो अगर कोई चीज़ ऐसे पानी के अंदर चला गया है तो इसमें चारों तरफ से upthrust लगेगा और हो सकता है ये पानी के भीतर डूब जाए, ओके। इसके बाद, आ, इसको आप कैसे पता कर सकते हो, तो मेनली, आ, जितना upthrust लग रहा है और ऊपर से कितना इसका वेट है, अगर आप उसको माइनस कर दो, यानी आप वेट को माइनस करते हो upthrust से, तो आपको पता चलेगा कि क्या वो डूबेगा या फिर वो फ्लोट करते रहेगा, ठीक है। उसके बाद, आ, upthrust is equal to the weight of displacement liquid, mathematical proof. तो यहाँ पे एक प्रूफ दिखाया गया है कि जैसे मान लो कि सिंपली अगर हम लोग क्या करते हैं, आ, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको एक मिनट। आ, सिंपली हम लोग क्या करते हैं, अगर, आ, देखा गया है कि अगर मान लो ऐसे करके बड़ा सा एक जार है, ठीक है, इसमें मैंने इतना बड़ा एक चीज़ डाल दिया, ठीक है, इतना बड़ा चीज़ नहीं, जितना इसका वॉल्यूम मान लो इतना बड़ा है, ठीक है। अगर हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोग मान लो बाथ टब पे, आ, बाथ टब अगर किसी के घर में है या फिर बाल्टी है, तो बाल्टी के अंदर अगर हम लोग मग डालते हैं तो थोड़ा सा पानी जो है वो बाहर की तरफ छलक के गिर जाता है, ठीक है। क्यों गिर जाता है? क्योंकि पानी का जगह जो है ये मग ले लेता है, इसलिए थोड़ा पानी जो होता है वो बाहर की तरफ नीचे गिर जाता है, ठीक है। अगर आप क्या करो, ये जो बाहर गिरा पानी है आप इसको कहीं पे होल्ड कर लो, कहीं पे रोक लो, ठीक है, और इसको आप अगर वेट करते हो, इसका मान लो आप वज़न करते हो और इसका वज़न मान लो वन किलोग्राम होता है, तो इसका मतलब क्या है पता है, आपका जो upthrust है वो भी वन किलोग्राम है, ठीक है, वो भी वन किलोग्राम upthrust उसके ऊपर लगा रहा है। तो सिंपली अगर आप देखोगे तो अगर मान लो इतना बड़ा कुछ जार है, ठीक है, इतना बड़ा कुछ एक बीकर है, इसमें इतना liquid भरा हुआ है और अगर मैंने इसमें इतना बड़ा चीज़ डाल दिया, ठीक है, इसके बड़ा चीज़ डालने के कारण क्या हुआ, थोड़ा सा पानी जो है ऐसे करके बाहर निकल गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका जगह ले लेता है, इसका वॉल्यूम ने क्या किया, इसके पानी का जो liquid का जो जगह था वो ले लिया और जो पानी डिस्प्लेस होकर बाहर निकला अगर मैं इसका वेट करता हूँ, अगर इसका वेट मान लो 5 किलो होता है, ठीक है, एक एग्जांपल की तरह समझ लो कि अगर 5 किलो होता है तो पता है ये upthrust कितना लगा रहा होगा, हमारा जो liquid है वो भी 5 किलो का ही upthrust लगा रहा होगा। ओके, अगर मान लो इसका वेट, अगर इस चीज़ का वेट अगर 2 किलो है तो ये फ्लोट कर जाएगा, लेकिन अगर इस चीज़ का वेट अगर 6 किलो है तो हमारा upthrust तो सिर्फ 5 किलो का ही है और वो डूब जाएगा। ठीक है, तो यही मैथमेटिकल प्रूफ है इसका। जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा उतना ही ज़्यादा upthrust लगेगा, इसलिए बड़े चीज़ें जो होती हैं वो आराम से पानी के ऊपर स-, फ्लोट करती रहती हैं, लेकिन जो भारी चीज़ होती है वो पानी के भीतर डूब जाती है। ठीक है, आ, जो छोटी चीज़ें होती हैं पानी के अंदर डूब जाती हैं। क्यों? क्या उसका वेट ज़्यादा है इसलिए? नहीं, उसके उतना ज़्यादा upthrust नहीं लग पाता, उसका वॉल्यूम इतना ज़्यादा नहीं है, इतना बड़ा वो नहीं है कि इतना पानी को वो डिस्प्लेस कर दे, तो उस पर उतना upthrust नहीं लग पाता, इसलिए वो डूब जाती है। ठीक है, यहाँ लिखा भी हुआ है when a body is immersed in a liquid upthrust is on, on its due to liquid is equal to the weight of the liquid displaced by the submerged part of the body. यानी वो जितना पानी हटाएगा उतना ही उसके ऊपर upthrust लगेगा। ठीक है, तो ये बस आपका फॉर्मूलाज हैं, ये आप इजीली देख सकते हो। आ, upthrust का एक फार्मूला है यहाँ पे, ये वाला। आ, upthrust जो होता है वो वॉल्यूम, डेंसिटी और ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड करती है। अगर आप वॉल्यूम, डेंसिटी और ग्रेविटी को मल्टीप्लाई कर दो तो आपको upthrust पता चल जाएगा। ठीक है, तो upthrust कितना लग रहा है, उसका वॉल्यूम जितना है उस, उतना, उसके डेंसिटी को मल्टीप्लाई कर दो liquid का, और उसका ग्रेविटी कितना है वो मल्टीप्लाई कर दोगे। अगर तीनों को तुम मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसके ऊपर कितना ज़्यादा upthrust लगने वाला है। लेकिन हमारे पास इससे भी ईजी चीज़ें हैं जिससे हम लोग जान सकते हैं कि कोई चीज़ पानी के ऊपर फ्लो करेगा या फिर वो सबमर्ज हो जाएगा या फिर वो डूब जाएगा, ठीक है, सिंक कर जाएगा। तो हाँ, फैक्टर्स अफेक्टिंग upthrust, क्या चीज़ें हैं जो upthrust को अफेक्ट करती हैं? तो पहला सबसे बड़ा चीज़ है वॉल्यूम ऑफ द बॉडी। अगर जो चीज़ हम लोग उसके ऊपर तैराने का कोशिश कर रहे हैं उसका वॉल्यूम अगर वो बड़ा है तो उसके ऊपर ज़्यादा upthrust लगेगा, उसका चांस ज़्यादा है कि वो पानी के ऊपर फ्लोट करे। लेकिन अगर वो छोटा है तो उसके ऊपर upthrust कम लगेगा और ज़्यादा चांस है कि वो पानी के भीतर डूब जाए। और दूसरा चीज़ है हमारा डेंसिटी ऑफ अ liquid. तो अगर कोई चीज़, कोई liquid ज़्यादा डेंस है तो ज़्यादा upthrust लगाएगा, अगर कम डेंस है तो कम upthrust लगाएगा। इफेक्ट ऑफ द upthrust क्या है? तो इफ कोई भी चीज़ है वो पानी के ऊपर फ्लोट करता है या फिर डूब जाता है, ये upthrust के ऊपर ही डिपेंड करता है। यहाँ कुछ एक्सपेरिमेंट दिखाई गई है। जैसे ही हम लोग मान लो, आ, जो वेल होता है, कुआँ होता है, वहाँ से पानी का जो बाल्टी होता है, अगर हम लोग पानी की बाल्टी डालते हैं और पानी भरने के बाद उसको बाहर निकालते हैं तो देखा जाता है कि जब तक वो पानी के अंदर होता है हमारा बाल्टी, वो हमें हल्का फील होता है। लेकिन जैसे ही हम लोग उसको पानी से बाहर निकालते हैं वो अचानक से थोड़ा हैवी फील होने लगता है। क्यों? क्योंकि अब हमारा upthrust जो हमारा हेल्प कर रहा था वो upthrust हट जाता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ आता है archimedes principal. ये क्या है? तो यहाँ देखो, आ, ये जो हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि आर्किमिडीज एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या किया था, जैसे मान लो केमिस्ट थे एक, और इन्होंने क्या किया था, एक बाथ टब में ये ऐसे करके लेटे थे, ठीक है, ये बाथ टब में ऐसे करके वो लेटे थे और लेटते से क्या हुआ था, इनका थोड़ा सा जो पानी है ये ऐसे करके बाहर निकल गया था, ठीक है। इन्होंने इस पानी को वेट किया और इनका वेट करने में पता चला कि ये पानी इत-, इसका वेट इतना ही है जितना इनके ऊपर upthrust लग रहा है, या फिर इसका जो डेंसिटी है वो पता चल गया। तो इस तरह से इन्होंने, अगर आपको समझ में नहीं आया तो हम लोग ये आगे पढ़ने वाले हैं, देखो समझ में आएगा ऐसे। The volume of a liquid displaced by the body is equal to the volume of the submerged part of the body. So the body experiences an upthrust equal to the weight of the liquid displaced by it. तो सिंपली अगर मान लो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका आपको वॉल्यूम नहीं पता, ठीक है, मान लो ऐसे कोई चीज़ है जिसका आपको वॉल्यूम पता नहीं है, ठीक है, वो कितना बड़ा है आप उसका वॉल्यूम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हो। तो सिंपली इसने, आ, जो आर्किमिडीज ने, इन्होंने क्या किया था, इस चीज़ को ऐसे करके वाटर के अंदर डाला, ठीक है, वाटर के अंदर डालने पे इनको दिखा कि इनका जो पानी है वो थोड़ा डिस्प्लेस हो गया, ठीक है, थोड़ा सा पानी ऐसे बाहर की तरफ गिर गया। इन्होंने इस पानी को वेट किया, ठीक है, इस पानी को वेट करने से इन्हें पता चला कि इस चीज़ का जो वॉल्यूम है वो इस वेट के इक्वल है, ठीक है, यानी इस बॉल का जो वॉल्यूम था वो इस जितना इसके जितना इसने पानी डिस्प्लेस किया है उसका ही इक्वल था। यानी यहाँ पे क्या पता चल गया, कोई भी चीज़ का वॉल्यूम जितना वाटर को डिस्प्लेस करता है उसका जो, अ, upthrust है, जिसका जितना वॉल्यूम जो है वो उतना ही होगा, ठीक है। अ, तो यही archimedes principal है। आर्किमिडीज ने इसको कैसे किया था, उनको कैसे पता चला था वो, तो जैसे ही उन्होंने इस तरह का एक बाथ टब के अंदर वो लेटे थे और जैसे ही वो पानी के अंदर जंप किए, थोड़ा सा पानी बाहर आया, उन्होंने उस पानी को वेट किया और उन्हें पता चल गया कि जो उनका जो वेट है, उनका जो वॉल्यूम है, वो जितने वॉल्यूम है उनका, वो जितना जगह लेते हैं, उनका जो upthrust है वो भी उतना था और उतना ही वॉल्यूम, उतना ही वेट का पानी उनके यहाँ से बाहर आ गया था, ठीक है। Archimedes principle states that when a body is immersed partially or completely in a liquid, it experiences an upthrust which is equal to the weight of the liquid displaced by it. और ये जितना ज़्यादा वाटर को डिस्प्लेस कर रहे थे, इनका upthrust उतना ही इन्हें फील हो रहा था, ठीक है। तो आपने एग्जाम्पल में देखा था, अगर मान लो कोई मोटा इंसान है उसे ज़्यादा upthrust फील होगा और जो पतला इंसान है उसे कम upthrust फील होगा। क्यों? क्योंकि उसका वॉल्यूम कम होगा, ठीक है। उसी तरह कोई बड़ा चीज़ है उसको ज़्यादा upthrust मिलेगा और जो छोटा चीज़ है उसे कम upthrust मिलेगा। इसके बारे में बताया था कौन हमें, इसके बारे में हमें बताया था आर्किमिडीज ने, ठीक है। अब ऐसे करके हम लोग किसी भी चीज़ का वॉल्यूम पता कर सकते हैं। जैसे अगर मान लो मेरे पास कोई भी ऐसा चीज़ है जिसके पास, जिसका वॉल्यूम मुझे नहीं पता, ठीक है। जैसे मान लो कि अच्छा वॉल्यूम अगर आप नहीं जानते हो तो वॉल्यूम वो ज-, वो चीज़ कितना जगह लेती है उसी को हम लोग वॉल्यूम कहते हैं, ठीक है।
तो अगर मान लो मेरे पास कोई ऐसा चीज़ है, ठीक है, एकदम अन इरेगुलर शेप वाला चीज़ है, इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करने का मेरे पास कोई फार्मूला नहीं है। नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि जैसे ऐसे मान लो इस तरह का कोई चीज़ है, क्यूब है या फिर कोई ऐसा बॉल है या फिर कोई ट्राइंगल है या प्रिज्म जैसा चीज़ है, इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करने का मेरे पास फार्मूला है, ठीक है। जैसे क्यूब होता है तो इसका कैलकुलेट करने का फार्मूला होता है length multiply breadth multiply height. अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको इसका वॉल्यूम पता चल जाएगा। लेकिन क्या हो कि अगर आपके पास ऐसा इरेगुलर चीज़ है, आपको इसका वॉल्यूम पता ही नहीं है, आपके पास कोई फार्मूला भी नहीं है, आप कैसे पता करोगे इसका वॉल्यूम कितना है? तो देखो आपको करना क्या है, आपको इस तरह का एक जार लेना है, ठीक है, इसके अंदर liquid भर देना है या वाटर भर देना है, ठीक है, इस तरह का जार लेना है, इसके ऊपर वाटर भर देना है और आपको एक स्ट्रिंग के मदद से उस इरेगुलर चीज़ को पानी के अंदर डालना है, ठीक है। आप देखोगे जितना वाटर यहाँ से बाहर आएगा, या फिर हो सकता है कि आपका जो वाटर का लेवल है वो बढ़ जाए। जैसे मान लो यहाँ पे वाटर था और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे हंड्रेड एम एल का शो कर रहा था। जैसे ही मैंने इस चीज़ को डाला, ठीक है, इस इरेगुलर चीज़ को डाला, वाटर का जो लेवल है वो राइस होके 150 पे पहुंच गया, 150 एम एल पे पहुंच गया। तो यहाँ से हमें एक चीज़ पता चल जाती है, क्या पता है, ये जो 50 एम एल हमारा जो वाटर जो ऊपर की तरफ आया है या राइस किया है वो क्या है पता है, वो उस, अ, उस जो सामान है, वो जो हमारा इरेगुलर सब्सटेंस था, ये उसका वॉल्यूम है। सिंपली आप कैसे पता कर सकते हो, liquid के अंदर डाल के, ठीक है। तो आर्किमिडीज़ ने हमें यही बताया था। तो देखो यहाँ एग्जाम्पल भी दिया गया है। देखो यहाँ पे एक ट्रायंगल चीज़ था, इसको मैंने क्या किया, सिंपली ऐसे करके पानी के अंदर डाला और पानी के अंदर डालने से क्या हुआ, हमारा पानी का लेवल थोड़ा सा ऊपर उठा और ऊपर उठा तो यहाँ पे जगह है पानी को नीचे गिरने का, तो पानी ऐसे नीचे गिर जाता है और नीचे गिरते ही हम लोग क्या देखते हैं, देखो पानी कितना ऊपर तक गया है, हंड्रेड एम एल तक आया है। यानी इस ट्राइंगल जो चीज़ था इसका जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा, हंड्रेड एम एल होगा, ठीक है। बड़ी चीज़ों का वॉल्यूम ज़्यादा होगा, छोटी चीज़ों का वॉल्यूम कम होगा। आप सिंपली इस तरह से जान सकते हो, ठीक है। अच्छा, वाटर जो होता है इसका डेंसिटी आप याद रखोगे वन ग्राम सेंटीमीटर पर क्यूब होगा, ठीक है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होगा। वाटर जो होता है वो हमेशा वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब का, अप डेंसिटी बनाता है, यानी वाटर जो है बस इतना ही डेंस है। उसके बाद upthrust, weight of an water displaced, upthrust और लॉस इन वेट, तो ये नहीं करना कुछ। आ, आ, ये एग्जांपल हम लोग कर चुके हैं। यूरेका यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आर्किमिडीज़ ने जब पहली बार इसको पता किया था तो उन्होंने बहुत ज़ोर से उन्होंने चिल्लाया था और वो बोल सकते हैं कि अब मैं किसी भी इरेगुलर चीज़ का वॉल्यूम बता सकता हूँ, मेरे पास अब ये फॉर्मूला आ गया है कि मैं इस तरह से बता सकता हूँ कि कोई भी चीज़ इरेगुलर है, इरेगुलर है तो उसका वॉल्यूम कैसे पता करें। और उन्होंने बहुत ज़ोर से चिल्लाया इरेका। यूरेका एक वर्ड है जिसका मतलब होता है जादू, ठीक है, जादू या फिर चमत्कार, ठीक है। इसलिए उनके, उसके, उनके बोलने पर ही ये जो कैन होता है, ये जो इस तरह का कैन है, इसे यूरेका कैन कहा जाता है, ठीक है। इसमें ये ऐसे होल किया गया है ताकि ईजिली हम लोग पता कर सके, हमें वो ज़्यादा प्लस माइनस नहीं करना पड़े, जितना पानी बाहर आएगा उसका वॉल्यूम उतना ही है। हम लोग इस तरह से मेजरिंग सिलेंडर के ज़रिए आराम से जान सकते हैं।
Uh, solid bodies with density greater than the density of liquid sink while with density less than the density of liquid float. ठीक है, ये क्या है देख लेते हैं। तो सिंपली अगर किसी भी चीज़ का डेंसिटी मान लो, और डेंसिटी पता करने के लिए क्या करना पड़ता है हमें, आ, उसके वेट को डिवाइड करना पड़ता है उसके वॉल्यूम से। मान लो किसी का वेट हंड्रेड ग्राम है या फिर हंड्रेड किलो है, और उसका जो वॉल्यूम है वो मान लो वो भी हंड्रेड, हंड्रेड किलोग्राम ही है, समझ लो फिलहाल के लिए समझो किलोग्राम ही है। तो इसको हम लोग ऐसे माइनस करेंगे वन आएगा, इसका डेंसिटी कितना हो गया, वन हो गया। ठीक है, अगर मान लो डेंसिटी जो है, अगर वेट जो है, वेट जो है अगर उसके बोयांस फोर्स से ज़्यादा है तो वो चीज़ सिंपली डाउन सिंक कर जाएगा। अगर उसका वेट इक्वल है उसके बोयांस फोर्स से तो वो फ्लोट करेगा और डूब के मतलब सबमर्ज होके फ्लोट करेगा। और अगर उसका वेट कम है, उसका बोयांस फोर्स ज़्यादा लग रहा है उसके ऊपर, तो वो सिंपली क्या करेगा, वो उस ऊपर में जाके फ्लोट करने लगेगा। ठीक है, ये तो बहुत पहले पढ़ चुके हैं, एग्जाम्पल में भी दिया गया है। तो कोई आयरन का जो नेल होता है वो पानी के अंदर आराम से डूब जाता है, लेकिन अगर आप एक काम करो, ऐसे करके एक liquid ले लो और इसके ऊपर एक पतला सा आप एक क्या करो, इतना लंबा एक चौड़ा सा आप उसके ऊपर क्या करो, एक, आ, गत्ता या फिर आप एक, आ, कार्डबोर्ड का टुकड़ा रख दो। ठीक है, और उसके ऊपर अगर आप नेल को रखते हो तो आपका जो नेल है वो डूबेगा नहीं, वो फ्लोट करेगा। यहाँ पे तो नेल वही है, नेल क्यों नहीं डूब रहा? पहले बार जब हमने, हमने ऐसे डायरेक्टली पानी के ऊपर नेल रखा था तो वो डूब गया था, लेकिन अगर हमने एक कार्डबोर्ड के ऊपर इस तरह से नेल रखा है तो क्यों नहीं डूब रहा है? क्योंकि कार्डबोर्ड का साइज़ बड़ा है, कार्डबोर्ड का वॉल्यूम बड़ा है, इसलिए उसके ऊपर upthrust भी ज़्यादा लग रहा होगा, इसलिए वो उस वेट को होल्ड करने में, आ, कामयाब हो जा रहा है और उसको डूबने नहीं दे रहा है। तो इस तरह से आप जान सकते हो कि कोई भी चीज़ डूबेगा या नहीं। अगर उसका वेट ज़्यादा है, वॉल्यूम कम है तो वो डूब जाएगा। अगर उसका वेट कम है, वॉल्यूम ज़्यादा है तो वो सिंपली, आ, फ्लोट करेगा। अगर दोनों इक्वल हैं तो सिंपली वो पानी के ऊपर फ्लोट करके, मतलब, आ, सबमर्ज होके फ्लोट करते रहेगा। ठीक है, आ, उसके बाद, आ, यहाँ पे कुछ नहीं, ये आप पढ़ के भी इजीली समझ सकते हो। उसके बाद thus bodies of density greater than of the liquid sink in it while bodies of an average density equal to और smaller than of the liquid float on it. अगर किसी भी चीज़ का मान लो डेंसिटी, यानी उसका अगर आप डिवाइड करते हो, वेट को डिवाइड करते हो वॉल्यूम से, और ये जो होता है, आ, अगर इस, इसका डेंसिटी जो है, यानी अगर मान लो मैंने वेट को डिवाइड किया वॉल्यूम से, ठीक है, वेट कैसे निकालना है अब आप जानते हो, वेट तो बस ईजी होता है, आप किसी भी, आ, कोई मापने वाले चीज़ के ऊपर रखो आपको उसका वेट पता चल जाएगा। और वॉल्यूम कैसे पता कर सकते हैं, तो आप वो यूरेका कैन वाला मेथड से यूज़ कर सकते हो। अगर वो इरेगुलर शेप का है तो, अगर वो रेगुलर शेप का है तो आप इजीली उसका वॉल्यूम पता कर सकते हो। सिंपली, आ, फार्मूलाज होते हैं, जैसे क्यूब होता है तो क्यूब का फार्मूला होता है length multiply breadth multiply height. उसी तरह बाकी ट्राइंगल या फिर सर्कल या फिर जो स्पीयर होते हैं, इनके लिए अपने अपने फार्मूलाज होते हैं, आप उसमें डाल के इजीली पता कर सकते हो कि इसका वॉल्यूम कितना है।
आपको बस क्या करना है, वेट को वॉल्यूम से डिवाइड कर देना है। अगर ये, अगर मान लो कि मेरे पास वाटर है और वाटर का डेंसिटी मैंने जाना था 1 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। अगर ये करने पे, आ, मेरा जो, आ, वेट, वेट और वॉल्यूम को डिवाइड करने पे अगर मान लो 1 से कम आता है तो मेरा चीज़ जो है वो इक्वल है, ठीक है, वो इक्वल है। और अगर 1 से ज़्यादा आ जाता है तो वो क्या होता है, मेरे जो वाटर की डेंसिटी है वो उससे ज़्यादा है और वो सिंपली डूब जाएगा, वो फ्लोट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो आप डेंसिटी भी आप पता कर सकते हो सिंपली। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो एक लाइक कर दो and thank you for watching. अगले वाले पार्ट को हम लोग, अ, नेक्स्ट क्लास में करेंगे and thank you for watching, bye bye. और नेक्स्ट में हम लोग करना है relative density and its measurement by Archimedes principle.